हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel legal help in hindi में। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है सुप्रीम कोर्ट से जुड़े हुए एक ऑर्डर के ऊपर, जिसमें कि सुप्रीम कोर्ट ने सेरिडोन समेत तीन दवाओं पर लगे हुए प्रतिबंध को हटा दिया है और केंद्र सरकार को नोटिस भी जारी किया है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में सेरिडोन, पिट्रॉन और डार्ट ड्रग्स पर लगे प्रतिबंध को हटा दिया है। अब इन दवाओं की बिक्री की जा सकेगी। कोर्ट ने ये फैसला दवा निर्माताओं की याचिका पर सुनवाई करते हुए दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में केंद्र सरकार को नोटिस भी जारी किया है और जवाब मांगा है। दरअसल ये तीनों दवाएं 328 दवाओं की उस लिस्ट में शामिल हैं जिन्हें केंद्र सरकार ने पिछले दिनों प्रतिबंध लगा दिया था। केंद्र सरकार ने एक झटके में 328 फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन यानी कि एफडीसी दवाओं पर रोक लगा दी थी। चलिए जानते हैं क्या है ये मामला और सुप्रीम कोर्ट का इस पर क्या है कहना। जानेंगे, शुरू से आखिर तक जुड़े रहिए इस वीडियो के साथ। चलिए सबसे पहले जानते हैं कि फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन यानी कि एफडीसी दवाइयाँ कौन सी होती हैं। एफडीसी वो दवाइयाँ होती हैं जो दो या दो से अधिक दवाओं से या अवयवों से, साल्ट से मिलकर बनाई जाती हैं। दुनिया के ज़्यादातर देशों में इन दवाओं के उपयोग पर रोक लगाई गई है। देश के एक्टिव कई स्वास्थ्य संगठन लंबे टाइम से ये कहते आ रहे थे कि इन दवाओं से मरीजों के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ होता है और ये हानिकारक भी हो सकती हैं। संगठनों का ये कहना था कि अगर किसी दवा की वजह से मरीज़ को एलर्जी हो गई तो ये पता लगाना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा कि किस दवाई की वजह से या साल्ट की वजह से एलर्जी हुई है। ऐसे में एलर्जी का इलाज करने में देर भी हो सकती है। इससे पहले केंद्र सरकार ने मार्च 2016 में औषधि और प्रसाधन सामग्री अधिनियम 1940 की धारा 26 ए के तहत मानव उपयोग के उद्देश्य से 344 एफडीसी के उत्पादन, बिक्री और वितरण पर रोक लगा दी थी। इसके बाद सरकार ने समान प्रोविज़न के तहत 344 एफडीसी के अलावा पाँच और एफडीसी को प्रतिबंध कर दिया था। इससे प्रभावित उत्पादकों और निर्माताओं ने देश के विभिन्न हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट में इस निर्णय को चुनौती दी थी। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा 15 दिसंबर 2017 को सुनाए गए फैसले में दी गई गाइडलाइंस का पालन करते हुए इस मामले पर दवा तकनीकी सलाहकार बोर्ड द्वारा गौर किया गया, जिसका गठन औषधि और प्रसाधन सामग्री अधिनियम 1940 की धारा 5 के तहत हुआ था। इस बोर्ड ने इन दवाओं पर अपनी रिपोर्ट केंद्र सरकार को सौंप दी थी। दवा तकनीकी सलाहकार बोर्ड ने दूसरी बातों के अलावा ये भी सिफारिश की थी कि 328 एफडीसी में जो सामग्री यूज़ की गई है उसका कोई चिकित्सा या फिर उपाय उपलब्ध नहीं है और इन एफडीसी से मानव स्वास्थ्य को बहुत खतरा पहुंच सकता है। उसके बाद स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने मानव उपयोग के उद्देश्य से 328 एफडीसी के उत्पादन, बिक्री और वितरण पर रोक लगा दिया था।
सरकार ने जिन दवाओं पर रोक लगाई थी उनमें वो दवाएं हैं जो लोगों को जल्दी आराम पाने के लिए मेडिकल शॉप पर बिना पर्चे के खरीदी जा सकती हैं। इसमें कई दवाएं जैसे कि सिर दर्द, जुकाम, दस्त, पेट दर्द जैसी बीमारी में भी ली जाती हैं। इसके अलावा मंत्रालय ने कुछ शर्तों के साथ छः एफडीसी के उत्पादन, बिक्री और वितरण को प्रतिबंध किया था। सरकार ने जिन दवाओं पर रोक लगाई थी उनमें सेरिडॉन, डी कोल्ड, जिनटॉप, सुमो, जीरोडॉल, फैंसीडील, कोरेक्स और कई तरह की एंटीबायोटिक्स और पेन किलर, शुगर और दिल के रोगों की दवाएं भी शामिल हैं। सरकार ने 328 दवाओं पर प्रतिबंध लगाते हुए कहा था कि ये मरीजों के लिए काफ़ी खतरनाक साबित हो रही हैं। वहीं डॉक्टरों की माने तो अब अलग अलग बीमारी के लिए अलग अलग दवाएं लिखी जाएंगी। जैसे कि अगर मरीज को खांसी और बुखार हुआ है तो उपचार के लिए दो अलग अलग दवाएं लिखी जाएंगी, जबकि अभी तक खांसी, बुखार और दर्द की दवा का कॉम्बिनेशन दिया जाता था। सरकार ने दवाओं को प्रतिबंध करते हुए तर्क दिया था कि बहुत सी ऐसी दवाएं उपयोग में लाई जाती रही हैं जिसके कॉम्बिनेशन को पहले से ही कई देशों में बैन कर रखा है, लेकिन भारत में इसकी बिक्री जारी थी। तो फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा वीडियो Supreme Court के एक जजमेंट के ऊपर। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं, क्योंकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूं तो आपको उसके नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।